रक्षाबंधन श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। इस साल 30 अगस्त को श्रावण पूर्णिमा पर पूरे दिन भद्रा होने की वजह से रक्षाबंधन को लेकर लोगों में भारी कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ मानते हैं, इसलिए लोगों को समझ नहीं आ रहा कि राखी कब बांधे। आइए आपकी उलझन दूर करते हुए आपको बताते हैं कि रक्षाबंधन पर कब बांधी जाएगी राखी। राखी बांधने का shubh muhurat 2023 bhai behen के प्रेम का पर्व रक्षाबंधन पर इस साल भद्रा का साया है। यह पर्व हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है, लेकिन इस बार पूर्णिमा तिथि लगने के साथ ही भद्रा लग रहा है। इसकी वजह से रक्षाबंधन मनाने की तिथि को लेकर भ्रम की स्थिति है। ज्योतिषियों के मुताबिक 30 अगस्त को रात में भद्रा समाप्त होने के बाद राखी बांधी जा सकती है। साथ ही 31 अगस्त को सुबह में भी राखी बांधी जा सकती है। हिंदू धर्म के मुहूर्त, तिथि और काल का बहुत महत्व है। शास्त्र के अनुसार अगर श्रावण पूर्णिमा पर भद्रा का साया है तो राखी नहीं बांधना चाहिए। भद्रा के समाप्त होने के बाद ही राखी बांधनी चाहिए। भद्रा काल में राखी बांधना शुभ नहीं माना जाता है। इस बार श्रावण पूर्णिमा तिथि दो दिन यानी 30 और 31 अगस्त को पड़ रही है। 30 अगस्त को श्रावण पूर्णिमा तिथि पर रात नौ दशमलव शून्य एक बजे तक भद्रा का साया भी रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रक्षाबंधन का त्योहार भद्रा का साया रहने पर नहीं मनाया जाता है। भद्रा काल में बहनों को भाई की कलाई पर राखी बांधना वर्जित होता है। उन्होंने कहा कि 30 अगस्त को सुबह दस दशमलव पाँच आठ बजे से भद्रा लग जाएगी और रात नौ दशमलव शून्य एक बजे तक रहेगी। इस साल भद्रा रक्षाबंधन के दिन पृथ्वी पर वास करेंगी, जिस कारण से भद्रा में राखी बांधना शुभ नहीं रहेगा। वहीं दूसरी तरफ श्रावण पूर्णिमा 31 अगस्त को सुबह सात दशमलव शून्य पाँच मिनट पर खत्म हो जाएगी। इसलिए रात में भद्रा खत्म होने के बाद और 31 अगस्त को सुबह सात दशमलव शून्य सात बजे से पहले राखी बांध सकते हैं।